Hello students, आज हम लोग डिस्कस करेंगे spin orbit interaction and doublet term separation. Students, इसमें ना तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। एक हमारे पास बनता है spin orbit interaction for a single valence electron. तो मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके पेपर में ये आया कि explain spin orbit interaction for only one valence electron, तब आप तो कहाँ तक करेंगे। और अगर आपके अगर आपके पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि explain spin orbit interaction and the doublet term separation for the penetrating orbit, तब आपका क्या आंसर होगा। और अगर आपके पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि spin orbit interaction for the non penetrating orbit, तब आपका क्या आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट, तो इसी एक आर्टिकल में तीन क्वेश्चन बनेंगे and it's very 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 important article in the unit second. ठीक है स्टूडेंट, तो आप लोग इसको थोड़ा ध्यान से समझेंगे इस Video को। देखिए, तो मैं हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, हमारे पास and also this is our this is our question of unit this is our question of assignment also. ठीक है, देखिए हमारे पास है spin orbit interaction and the doublet term separation. Student, सबसे पहले हम लोग इसका मतलब समझते हैं। देखो, अगर मैं स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन की बात करूं, देखो स्टूडेंट हमारे पास पता है जब एक इलेक्ट्रॉन के पास उसका ऑर्बिटल मोशन भी होता है। ऑर्बिटल मोशन क्यों होता है? क्योंकि वो अपनी ऑर्बिट के राउंड रिवॉल्व करता है। जब किसी इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिटल मोशन होता है तो उसका ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट भी होता है। ठीक है, तो उसी तरह से इलेक्ट्रॉन हमें पता है अपनी स्पिन के राउंड भी रोटेट करता है। जब वो अपनी स्पिन के राउंड रोटेट करता है तो उसका स्पिन मोशन होता है, और जब स्पिन मोशन भी होता है तो उसका स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट भी होता है। अब इसका भी आंसर बता देती हूँ कि स्पिन ऐसा क्यों होता है। देखिए, क्योंकि जब हमारे पास, अगर हम एक बात करें देखो इलेक्ट्रॉन की, कि देखो जब हमारे पास इलेक्ट्रॉन एक रिवॉल्व करता है तो ये हमारे पास एक माइन्यूट करंट लूप की तरह बिहेव करता है। जब एक माइन्यूट करंट लूप की तरह बिहेव करेगा तो इसकी एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगी। जब मैग्नेटिक फील्ड की बात करेंगे तो हम उसी इलेक्ट्रॉन की हमें मैग्नेटिक मोमेंट की बात करेंगे, क्योंकि जब हमारे पास उसमें करंट प्रोड्यूस हो जाएगा तो मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, उसका फॉर्मूला भी मैं आपको बता देती हूँ। उसका फॉर्मूला होता है म्यू is equal to में आई इंटू में ए। ठीक है, ये इसका फॉर्मूला भी होता है। इसीलिए जब कोई जब कोई हमारे पास देखो मैग्नेटिक फील्ड में हम लोग ये तो करते हैं कि जैसे ही अगर हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है तो उसमें हमारे पास करंट का फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ से हम लोग करंट इनटू में ए एरिया की बात करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। देखिए, तो स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन के डेफिनेशन के ऊपर आते हैं। देखो, अब मैंने बता दिया स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट भी होता है, ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट भी होता है। देखिए, जब हमारे पास हम स्पिन ऑर्बिट, स्पिन का मतलब हो गया हमारे पास स्पिन, हमारे पास हो गया spin magnetic moment of an electron, तो आ गया। कैसे आया ये आपको समझ आ गया। जब हमारे पास spin orbit magnetic moment of an electron, electron जो है इंटरेक्ट करेगा मैग्नेटिक फील्ड के साथ, और ये मैग्नेटिक फील्ड हमारे पास क्यों प्रोड्यूस हुई है, due to the orbital motion of electron, तो इसी को बोलते हैं spin orbit interaction. I will repeat students, हमारे पास स्पिन का मैग्नेटिक मोमेंट इंटरेक्ट करता है मैग्नेटिक फील्ड के साथ, और वो मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, जब हमारे पास इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल मोशन के अंदर होता है, जब जो प्रोड्यूस होती है उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, बस इंटरेक्शन होगा स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट का और मैग्नेटिक फील्ड का, तो ऐसी इंटरेक्शन को बोलते हैं स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन। देखिए डबलट टर्म सेपरेशन का मतलब क्या होता है कि डबलट स्ट्रक्चर बनते हैं। स्टूडेंट ये हम लोग बहुत बार कर चुके हैं, अगर आपको याद हो तो देखो। अगर जैसे अगर हम पी की बात करते हैं स्टूडेंट, देखो अगर मैं पी की बात करूं, पी का मतलब होता है L equal to one, single electron की बात कर रहे हैं तो S equal to one by two. तो यहाँ से अगर आप जे निकाल लेंगे तो जे की दो वैल्यू आएंगे, ठीक है। जे की वैल्यू एक आएगी वन बाई टू और एक आएगी थ्री बाई टू। तो जे की वैल्यू वन बाई टू के लिए अलग Energy होती है, जे की वैल्यू थ्री बाई टू के लिए अलग Energy होती है। तो इसी तरह से हमारे पास डबलेट स्ट्रक्चर बनता है। और स्टूडेंट्स हम लोग थर्ड एंड फोर्थ यूनिट में बार बार इन चीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं, तो I hope आपको ये चीज़ें पता है, ठीक है स्टूडेंट। इसलिए मैं डबलेट स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है ये मैंने आपको बता भी दिया, नहीं तो आप लोगों ने बहुत बार थर्ड और फोर्थ में मैंने बता भी दिया डिटेल में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट देखिए अब हमारे पास क्या होगा, हम देखो कैपिटल एल की बात करेंगे, ये होता है हमारे पास एल स्टार इंटू में एच कट, पता है हमें इस चीज़ का, ठीक है। वैसे हमारे पास कैपिटल एल का मतलब ये भी होता है आर क्रॉस में पी, ठीक है। तो वही मैंने किया, देखो मैंने आर भी लिख दिया, पी मेरे पास क्या होता है हमारे पास पता है हमें mass इंटू में velocity, तो मैंने ये भी पुट कर दी। देखो नेक्स्ट मैं निकाली इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों निकाली है, इलेक्ट्रिक फील्ड आपको पता है, देखो हमारे पास क्या होता है, यहाँ मेरे पास न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस मेरे पास कैसे है, रेस्ट पे है। अगर मेरे पास कोई चार्ज रेस्ट पे है तो अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो ये वही चीज़ है हमारे पास। देखो ये क्या है, मैंने लिखा हुआ है कि that is the electric field. देखिए student, electric field due to nuclear charge, मैंने बताया electric field due to nuclear charge, तो मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई की वैल्यू लिख दी। स्टूडेंट्स आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड ई क्या होता है, ठीक है। अब हमारे पास देखिएगा अगर है, अब न्यूक्लियस न्यूक्लियस तो हमारे पास रेस्ट पे हो गया, अब लेकिन इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास न्यूक्लियस के सराउंडिंग में हमारे पास घूम रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड तो ऑब्वियस है हमारे पास प्रोड्यूस होगी। तो हमारे पास क्या होगा, जब कोई इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मूव कर रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड तो उसके अंदर है, जब कोई इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मूव कर रहा है तो हमारे पास क्या होगा, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी कहती है कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड का एक पार्ट जो मैग्नेटिक फील्ड में हमारे पास अपीयर होगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला हमारे पास होता है that is a B is equal to में E cross V divided by में सी। ये आप डायरेक्ट लर्न कर लेंगे इस फॉर्मूले को, ठीक है। तो बस स्टूडेंट आगे बिल्कुल मैथमेटिकल पार्ट है। देखिए मैंने क्या किया, यहाँ से हम लोग ई इलेक्ट्रिक फील्ड है, ई की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, सी और इलेक्ट्रिक फील्ड ई की वैल्यू पुट करने के बाद आप लोग आप लोग पास ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। करके देखेंगे आप लोग अपने आप अपनी कॉपी के ऊपर।
ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन आ जाएगा हमारे पास। तो देखिए फिर क्या होगा हमारे पास, हाँ हमारे पास एम नोट से मल्टीप्लाई और हमारे पास एम नोट से डिवाइड, ये आपको दिख रहा होगा स्टूडेंट, एम नोट से मल्टीप्लाई एम नोट से डिवाइड करवा दिया। देखना R cross M naught into में भी देखो, ऊपर देखो हमारे पास क्या है, कैपिटल एल है, तो यहाँ मैं कैपिटल एल या फिर एल स्टार इंटू में एच कट, एक ही बात है। तो मैंने इसकी जगह क्या लिख दिया, एल स्टार इंटू में एच कट, ठीक है। और एज it is हमारे पास ये वाला नंबर तो हमारे पास एज it is आ गया ये वाला, तो उसके बाद इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास ये चीज़ आ गई, ठीक है। यहाँ तक हम लोग यहाँ तक हम लोग पहुँच गए हैं, ठीक है। अब उसके बाद देखिए फिर क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि the spinning electron undergoes Larmor precession with the field B. देखो अगर हम लार्मर प्रीसेशन की बात करें, हमें पता है लार्मर प्रीसेशन हमारे पास क्या कहता है, ओमेगा is equal to में E B divided by two M naught. E is the charge, B is the magnetic field and M is the M naught is the हमारे पास जो भी इलेक्ट्रॉन्स की हम लोग mass की जो बात कर रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो हमारे पास आप लोगों को पता है हमारे पास क्या होता है, omega L is equal to होता है हमारे पास, अगर मैं जी एल की बात करूँ तो होता है जी एल इंटू में ई बी डिवाइडेड बाय में टू एम होता है, ठीक है। अगर हम ओमेगा एस की बात करें तो मेरे पास कितना हो जाएगा यहाँ पे G S E B divided by में टू एम नोट होता है, ठीक है। ये चीज़ मैंने पहले बता रखी है आपको। तो देखिए <coughs> एक्सपेरिमेंटली हमारे पास जी एल की वैल्यू वन होती है और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जी एस की वैल्यू टू होती है। ये भी पहले आपको बता रखा है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, आपको लर्न ही करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने वही किया है, तो ओमेगा एल ये आ गया मेरे पास टू तो आ गया जी एस के कारण, और ये आ गया मेरे पास E B divided by two M naught आ गया, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पता लग गया E B divided by M naught. अब उसके बाद स्टूडेंट हमारे पास कहता है कि ना एक और हमारे पास रिलेटिविस्टिक ट्रीटमेंट लगाते हैं हम लोग इसके ऊपर। तो वो रिलेटिविस्टिक ट्रीटमेंट ये कहता है भी आपके पास ओमेगा एल, ओमेगा एल तो हमारे पास है ही है क्योंकि ड्यू टू स्पिनिंग इलेक्ट्रॉन, ये कह रहा है कि एक ओमेगा are हमारे पास और लगता है और ये ओमेगा एल के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, और फिर उसके बाद हमारे पास एक नेट रिजल्टेंट आता है ओमेगा एल डैश, और वो जो और वो जो हमारे पास ओमेगा are जो हमारे पास लगता है वो ओमेगा are हमारे पास होता है हमारे पास हाफ ऑफ ओमेगा एल, ठीक है। तो यही सब कुछ यहाँ पे हमारे पास लिखा भी हुआ है। देखिए क्या कह रहा है, this is just twice the ordinary Larmor precession For the orbital motion of an electron, the relativistic treatment of this problem reveals that there is another relativistic precession. ठीक है स्टूडेंट, जैसे मैंने एक ओमेगा are हमारे पास और लगता है, omega L sorry omega R लगता है, और ऐसे को बोलते हैं थॉमस प्रिसेशन। थॉमस प्रिसेशन किसको बोलते हैं, ओमेगा are वाले फैक्टर को। और देखिए फिर क्या, relativistic precession is in opposite ठीक है स्टूडेंट, देखिए हमारे पास क्या है, is an opposite direction of the Larmor precession and its magnitude is half of its Larmor precession. Students ये हमारे पास सारा डाटा एक्सपेरिमेंटल है। अब आप लोगों को ये लग रहा होगा भाई ये सब कुछ कहाँ से आ गया, हमें कैसे पता लगेगा। तो student that is all it's a part of the experimental and here we study only the theoretical parts. ठीक है, तो हमारे पास कोई भी, हमने तो डायरेक्ट जो भी साइंटिस्ट ने जो भी एक्सपेरिमेंटल उन्होंने ऑब्जर्व किया, हमें थ्योरी में एज it is वो पढ़ना है। तो ठीक है, इसीलिए इसीलिए एज it is ही हमें पढ़ना है। तो यही मैं बता रही हूँ आपको। तो ओमेगा एक रिलेटिविस्टिक ट्रीटमेंट लगा है, तो नेट हमारे पास ओमेगा एल डैश आ जाएगा, ओमेगा एल तो लग ही रहा था और ओमेगा are एक और लगेगा, इसी ओमेगा are को बोलते हैं थॉमस प्रिसेशन। तो ये ओमेगा are हमारे पास, इसका मैग्नीट्यूड कितना होता है हमारे पास, that is, देखिए क्या लिखा हुआ है, हाफ ऑफ लार्मर प्रिसेशन। तो वही मैंने कर दिया one by two omega L, और ओमेगा एल हमने ऊपर से निकाल रखा है, तो ये वैल्यू पुट कर देंगे। देखिए इनमें से माइनस करेंगे और कितना आएगा, one by two omega L, one by two as it is, और ओमेगा एल कितना निकला है हमारे पास, E B divided by M naught. तो यहाँ से मेरे पास सिर्फ आपने देखिए स्टूडेंट्स, अब क्या करेंगे आप लोग, ओमेगा एल डैश आ गया one by two E B by में एम not. देखिए स्टूडेंट अभी हमने ऊपर से बी, हमने यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमने बी निकाल रखा था, बस आप लोग क्या करेंगे यहाँ पे ये बी की वैल्यू जो है वो पुट कर देंगे यहाँ पे आके। ठीक है, यहाँ बी की वैल्यू पुट कर देंगे तो उसके बाद हमारे पास रिजल्टेंट हमारे पास यहाँ आ जाएगा। अब हमें निकालनी है Energy, और Energy हमने Energy का हमारे पास फॉर्मूला मैं आपको काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। Energy हमारे पास क्या होती है, that is the angular velocity of precession into में projection of spin angular momentum in the S direction. Basically हमारे पास देखिए स्टूडेंट्स क्या होता है, delta E is equal to होता है ओमेगा इंटू में, यहाँ पे हम लोग मतलब किसकी बात करें, अगर हम मान लो कोई एल जेड कंपोनेंट की बात कर रहे हैं या फिर कई बार हम यहाँ पे एस जेड कंपोनेंट की बात करते हैं, वो तो हमारे पास डिपेंड करता है कि हम लोग आर्टिकल कौन सा कर रहे हैं। ठीक है, जैसे कि हम लोग तो उसी के अकॉर्डिंग हमारे पास आता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग स्पिन स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट की बात कर रहे हैं ना, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट का इंटरेक्शन स्टडी करते हैं, तो एंगुलर velocity ऑफ प्रिसेशन तो कौन सी आएगी, जो हम लोगों ने यहाँ पे देखी है, ये ऊपर जो नेट निकाली है ये नेट आएगी, और कौन कंपोनेंट कौन सा लेके चलेंगे, स्पिन का। ठीक है, प्रोजेक्शन ऑफ हमारे पास स्पिन एंगुलर मोमेंटम। तो बस मैंने क्या किया, इसी की वैल्यू पुट कर देखिए ओमेगा एल डैश, और इसका कौन सा कंपोनेंट लेंगे, उसका हमारे पास जो उसी की डायरेक्शन में होता है, तो उसी की डायरेक्शन में कौन सा होता है उसका कोस वाला कंपोनेंट की हम लोग बात करते हैं। मैंने देखिए वही ले दिया एस स्टार इंटू में H cut cos of L star into में एस स्टार। ठीक है स्टूडेंट, तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया है स्टूडेंट तो फिर भी आप लोग मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको फिर से बता दूंगी। मैं एक बार दोबारा फिर आपको थोड़ा सा बता देती हूँ।
क्या होता है, Energy हमारे पास प्रोडक्ट होती है, that is the energy is equal to में हमारे पास omega is equal to omega L into में हमारे पास जिस भी कंपोनेंट की बात करेंगे, चाहे वो एस जेड होगा, एल जेड होगा, और आपको पता ही है जिस भी कंपोनेंट की बात कर रहे हैं उसका मतलब होता है वो कंपोनेंट उसी फील्ड की डायरेक्शन की बात करेंगे, तो हम लोग उसका कोस वाला ऑलवेज कोस वाला कंपोनेंट ही आता है। तो बस वैल्यू पुट कर देंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो ये सारी हमारे पास ओमेगा एल डैश, देखो ये रहा हमारे पास ओमेगा एल डैश, इसकी वैल्यू पुट करने के बाद हमारे पास यहाँ पहुँच जाएंगे, तो सेम हमारे पास यहाँ आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे क्या कह रहा है, देखिए एक टॉप यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है, देखो आपको दिख रहा है वन डिवाइडेड बाय are का क्यूब, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी एवरेज वैल्यू की बात करते हैं। अब ये एवरेज वैल्यू कहाँ से आई है ये भी आपको डायरेक्ट लर्न करनी है with the help of perturbation theory and the quantum mechanics, ठीक है। तो ये वैल्यू पुट कर देंगे आप लोग, और ये वैल्यू पुट करने के बाद देखिए स्टूडेंट ये फिर हमारे पास होता है जैसे जे is equal to होता है हमारे पास, आप लोगों को पता है जे is equal to होता है एल प्लस एस, दोनों साइड दोनों को स्केयरिंग करेंगे तो हमारे पास यहाँ से ये वाली इक्वेशन भी आ जाएगी टू पॉइंट थ्री फोर। तो यहाँ से आप लोग L star S star cos of L star S star की वैल्यू निकाल लेंगे, और ऊपर वाली जो इक्वेशन है ना, देखो हमें यहाँ पे जरूरत है, ये देखिए यहाँ से हमारे पास L star S star cos of L star S star, ये हमने वैल्यू निकाल ली। बस यहाँ पे ये जो वैल्यू आई है ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। और इसको सॉल्व करने के बाद डेल्टा ई आ गया हमारे पास, ठीक है स्टूडेंट। ये हमारे पास Energy निकाल ली। तो आगे Energy निकालने के बाद हम लोग फिर क्या निकालते होते हैं, एक टर्म सिंबल निकालते होते हैं। टर्म सिंबल है मैंने जैसे कि आप लोगों को बता रखा है कैसे निकालते होते हैं, नेगेटिव Energy का लेके उसको एच इंटू सी से डिवाइड कर दो। देखिए वही चीज़ कर रखा है हमारे पास, ठीक है। ये जो भी Energy आई है इसको एच सी से डिवाइड कर देंगे, तो एच सी से डिवाइड करने के बाद हमारे पास ये आ जाएगा। अब उसके बाद देखिए फिर हमने क्या कर रखा है, जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट तो मेरे पास एज it is आ गया, ये सारा के सारा पार्ट हमारे पास कॉन्स्टेंट है, तो इसको मैंने देखो किसका नाम दे दिया, ए डैश क्वांटिटी का भी नाम दे दिया, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ तक हमारे पास हो गया एक टर्म वैल्यू हमारे पास, यहाँ तक आप लोग कर सकते हैं। That is हमारे पास आ गई ए डैश इंटू में ये जे स्टार एल स्टार का square L star divided by two, या फिर इसी ये वाली क्वांटिटी हमारे पास इसके इक्वल भी होती है जो अभी अभी हमने ऊपर किया ना, ये देखो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए यहाँ से, ये देखिए कुछ भी लिख सकते हैं, दोनों में से कुछ भी एक यूज़ कर सकते हैं, तो वही हम लोगों ने किया। तो देखिए अगर आपके पास, तो यहाँ पे हमारे पास स्टूडेंट एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है कि जैसे मैंने कहा था कि इसमें तीन क्वेश्चन बनते हैं। अगर हमारे पास क्वेश्चन आ गया आपके पास कि आपने Energy निकालनी है for the single valence electron, तो आपका क्वेश्चन यहाँ तक होगा। जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है, मैंने उस क्वेश्चन में मैंने उसका आपको यहाँ तक आप लोगों ने बताना है, ठीक है। तो आप लोग अपनी मिस्टेक्स भी देख लेंगे कि आप लोगों ने असाइनमेंट में कहाँ तक लिखा था और इसका सोल्यूशन कहाँ तक देना है, ठीक है।
तो देखिए अब नेक्स्ट फिर हम आगे करेंगे, हमारे पास क्या होगा। हाँ स्टूडेंट देखो आप एक सॉरी यहाँ तक तो होगी हमारे पास Energy, ठीक है। उसके बाद आप सिंपल हमारे पास ये भी निकाल के दिखा सकते हैं। देखिए जैसे एस स्टेट है, अगर एस है तो उसकी एल एस जे की वैल्यू पता है आपको, पी है तो उसकी एल एस जे की वैल्यू पता है। तो बस यहाँ से आप लोग क्या करेंगे, ये इसमें सारी के सारी वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे इसमें। देखो ये तो हमारे पास ए डैश तो कॉन्स्टेंट है, तो मतलब आपको जे एल और एस की वैल्यू चाहिए। देखो तो अगर मेरे पास एस ऑर्बिट है, एस ऑर्बिट में आपको एल एस जे की वैल्यू पता है, तो देखो टर्म की वैल्यू जीरो आ जाएगी। उसी तरह से अगर आपको एल एस जे की वैल्यू पता है तो जब आप पुट करोगे तो यहाँ से हमारे पास टर्म वैल्यू की हमारे पास ये आ जाएगी। सब कुछ आपने कैलकुलेशन करना निकल आएगा, ठीक है। तो उसी तरह से हमारे पास ये आ जाएगा डी के लिए, और बस फिर तो ये तीन डायग्राम बना रखे हैं। तीन डायग्राम हमारे पास क्या होंगे मैं आपको बता देती हूँ ब्रीफ में। देखो क्योंकि हमें पता है, देखो जे की जितनी लोवेस्ट वैल्यू होगी उसकी Energy हमारे पास उतनी ही कम होती है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ना, आप यहाँ पे निकालने के बाद आपको पता लगेगा कि जे की जितनी वैल्यू लोवेस्ट होगी ना उसकी वैल्यू देखना उतनी नेगेटिव आई होगी। देखो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखो अगर हम इसमें बात करें, देखो जे की वैल्यू थ्री बाई टू और वन बाई टू, तो जे की वैल्यू वन बाई टू छोटी है, देखिए इसके लिए हमारे पास नेगेटिव आई है, तो इसका मतलब ये हमारे पास लोवेस्ट स्टेट में लाई करेगा। देखिए स्टूडेंट अगर पी की बात करें तो देखो पी वन बाई टू नीचे है, पी थ्री बाई टू ऊपर है। उसी तरह से डी और उसी तरह से एफ। तो ये आपको आपके पास हो गया। अगर क्वेश्चन आता है डबलेट स्ट्रक्चर के बारे में बताना है तो भी आप ये करके आओगे। सिंगल वैलेंस इलेक्ट्रॉन की Energy का क्वेश्चन आता है तो भी आप ये करके आओगे। अगर क्वेश्चन आएगा spin orbit interaction for the non penetrating orbit on the orbit and the penetrating orbit, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट Video लेक्चर में। तो यहाँ तक आपको मैंने बता दिया कि कौन से क्वेश्चन में कहाँ तक करना है, ठीक है students. I hope it's clear to all of you. Okay students, thank you.